नमस्कार। आज मेरे व्याख्यान का विषय है काल विभाजन और नामकरण। बीए प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए इस व्याख्यान में हम हिंदी साहित्य के काल विभाजन और विभिन्न कालों के नामकरण के का अध्ययन करेंगे। काल की गति अबाध है, उसे खंडों में विभाजित नहीं किया जा सकता है, परंतु अध्ययन की सुविधा के लिए काल का विभाजन और नामकरण किया जाता है। काल विभाजन के अनेक आधार हैं। पहला आधार है ऐतिहासिक कालक्रम के आधार पर, जैसे आदिकाल, मध्यकाल, आधुनिक काल। साहित्यकार के नाम के आधार पर भी भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, प्रसाद युग ये काल हैं। राष्ट्रीय और सांस्कृतिक घटना अथवा आंदोलन भी काल के नामकरण का आधार बनता है, जैसे भक्ति काल, पुनर्जागरण काल, सुधार काल, युद्धोत्तर काल, स्वातंत्र्योत्तर काल आदि। साहित्यिक प्रवृत्ति के आधार पर रीतिकाल, छायावाद युग, प्रयोग युग आदि नाम हैं। शासक और शासन काल के आधार पर एलिजाबेथ युग, विक्टोरिया युग, मराठा युग आदि नाम हैं। लोकनायक के आधार पर चैतन्य काल, गांधी युग आदि। इस प्रकार काल के नामकरण के विभिन्न आधार हो सकते हैं। काल विभाजन का उद्देश्य अंततः इतिहास की विभिन्न परिस्थितियों के संदर्भ में उसकी घटनाओं और प्रवृत्तियों के विकास क्रम को स्पष्ट करना होता है। साहित्य इतिहास पर भी यह नियम लागू होता है। डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त ने उचित ही लिखा है, साहित्य की अंतर्निहित चेतना के क्रमिक विकास, उसकी परंपराओं के उत्थान पतन एवं उसकी विभिन्न प्रवृत्तियों के दिशा परिवर्तन आदि के काल क्रम को स्पष्ट करना ही काल विभाजन का उद्देश्य होता है।
अन्यथा उसकी कोई उपयोगिता नहीं है। जहाँ काल विभाजन उपर्युक्त लक्ष्य की पूर्ति में बाधक बनता है, वहाँ यही उचित है कि उसके अभाव में ही काम चलाया जाए। हिन्दी साहित्य का काल विभाजन। हिन्दी साहित्य के काल विभाजन का प्रथम श्रेय जॉर्ज ग्रियर्सन को दिया जाता है। जॉर्ज ग्रियर्सन ने हिंदी साहित्य का जो काल विभाजन किया वो इस प्रकार है। पहला चारण काल 700 ईस्वी से 1300 ईस्वी, दूसरा धार्मिक पुनर्जागरण पंद्रहवीं सदी, तीसरा जायसी की प्रेम कविता, चौथा ब्रज का कृष्ण संप्रदाय, पांचवा मुगल दरबार, छठा तुलसीदास, सातवां रीति काव्य, आठवां तुलसी के अन्य प्रवृत्ति, नौवां अठारहवीं शताब्दी, दसवां कंपनी के शासन में हिंदुस्तान, ग्यारहवां विक्टोरिया के शासन में हिंदुस्तान। इस प्रकार जॉर्ज ग्रियर्सन ने संपूर्ण हिंदी साहित्य को ग्यारह भागों में बांटकर उसका नामकरण करने का प्रयास किया। ग्रियर्सन के काल विभाजन में व्यवस्था का अभाव है। इसमें साहित्यिक प्रवृत्ति के को आधार नहीं बनाया है, परंतु काल विभाजन के प्रथम प्रयास के रूप में इसका महत्व स्वीकार किया जाता है। शुक्ल जी द्वारा प्रस्तुत विभाजन की मूल रूपरेखा इसमें दिखाई अवश्य देती है। रीति काव्य का उल्लेख सर्वप्रथम ग्रियर्सन ने ही किया है। भक्ति काव्य की तीन शाखाओं का अलग अलग वर्णन ग्रियर्सन ने किया, जो है प्रेम काव्य, कृष्ण काव्य और तुलसीदास। इनके बाद मिश्र बंधुओं ने हिंदी साहित्य के काल विभाजन का प्रयत्न किया। उनका काल विभाजन इस प्रकार है। ग्रियर्सन के बाद सन 1913 ईस्वी में मिश्र बंधुओं का मिश्र बंधु विनोद प्रकाशित हुआ। यह ग्रंथ चार भागों में विभाजित होकर प्रकाशित हुआ और इन चार भागों में पाँच हज़ार से अधिक लेखकों का परिचय दिया गया है। मिश्र बंधुओं ने अपनी इस रचना में हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन और नामकरण इस प्रकार किया है।
पहला है आरंभिक काल। इस काल को इन्होंने दो भागों में बांटा, पूर्व आरंभिक काल तथा उत्तर आरंभिक काल। पूर्व आरंभिक काल संवत 700 से 1343 ईस्वी, उत्तर आरंभिक काल संवत 1344 से 1444 तक। दूसरा माध्यमिक काल, इसको भी दो भागों में विभाजित किया, पूर्व माध्यमिक काल और प्रौढ़ माध्यमिक काल। संवत 1445 से 1560 तक पूर्व माध्यमिक काल और संवत 1561 से 1680 तक प्रौढ़ माध्यमिक काल, इसको उत्तर माध्यमिक काल भी कह सकते हैं। तीसरा है अलंकृत काल, इसको भी दो भागों में विभाजित किया, पूर्व अलंकृत काल संवत सोलह सौ इक्यासी से सत्रह सौ नब्बे तक और उत्तर अलंकृत काल संवत सत्रह सौ इक्यानवे से अठारह सौ नवासी तक। इसके बाद है परिवर्तन काल, संवत 1890 से 1925 तक। फिर पांचवा है वर्तमान काल, संवत 1926 से आगे। मिश्र बंधुओं ने अपने काल विभाजन तथा नामकरण में ग्रियर्सन से भिन्न तरीका अपनाया। उनके काल विभाजन में आरंभ, मध्य और वर्तमान काल की प्रमुखता है। ग्रियर्सन ने प्रवृत्तिमूलक विभाजन की दिशा में कदम बढ़ाया था। मिश्र बंधुओं ने उसकी जगह प्रौढ़ माध्यमिक काल तथा अलंकृत काल का उपविभाजन प्रसिद्ध कवियों जैसे सूर, तुलसी, देव, सेनापति, पद्माकर आदि के नाम के आधार पर किया है। रीति काल का नाम उन्होंने अलंकृत काल रखा है। ग्रियर्सन ने आधुनिक काल का विभाजन राजनीतिक आधार पर कंपनी का शासन तथा रानी विक्टोरिया शासन किया। उसकी जगह मिश्र बंधुओं ने परिवर्तन काल तथा वर्तमान काल के नाम पसंद किए। इस प्रकार आज के इस व्याख्यान में हमने ग्रियर्सन और मिश्र बंधुओं के द्वारा हिंदी साहित्य का जो काल विभाजन और नामकरण का प्रयास किया, उसका अध्ययन किया। अगले अध्याय में हम आचार्य शुक्ल के द्वारा किया गया काल विभाजन और उनके पश्चात अनेक विद्वानों द्वारा किए गए काल विभाजन का अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।